कस्वा के ठाकुरवाडी माकाली मंदिर प्राग्मन में मोहतसब का विदिवत अधगाटन खाद एवं उभोकता सनरक्षन मंतरी लेशी सिंग द्वारा दीप परज्वालित कर किया गया इस मोके पर कस्वा के 10 जेंटिल्मेन औफ कस्वा डॉक्टर विपिसा जद्यू के अल्पसंख्यक प्रकॉस्ट के मुहमद इर्फान लेखा समीती अध्यक गोपाली आदव पारसद सिल्पी सुमन आदी उपस्थित थे मोके पर डॉक्टर विपिसा ने कहा कि कस्वा की धर्ती माता सिस्वती एवाम लक्ष्मी की धर्ती है यहां के युवा विविन चेतरों में अपना हुनर का पंचन लहरा कर कस्वा ही नहीं अपितु जीले के नाम रोसन कर रहे हैं यहां गनपती मोक्षब पिछले 27 वर्सों से आयोजीत होता रहा है वहीं मंत्री लेसी सिंग ने कहा कि गनपती मोक्षब कस्वा में हर वर्स काफी धुमदाम के साथ मनाया जाता है मोक्षब के माध्यम से हम अपनी सब्यतावा संस्कृती को जिवित रखने का प्रियास करते हैं क्योंकि मोक्षब के 10 दिनों तक यहां पर विविन विद्याओं का कला प्रदर्शन होता है वही जद्यूनेता वाप्पुर्व जिला प्रमुक संगध्यक्ष मोहमद इर्फान ने का आगी गनपती मोहत्सब पर आयोजित विविन तरह की कला संस्कृती की प्रस्तुती लोगों को एकता में बांधे रखने एवं अपने संस्कृती वास अभ्यता को समझने में सायक् हम अपनी संस्कृती को जिवित रख्या क्योंकि यहाँ पर गनेश मोहत्सब के अफसर पर जैसा की सभी आयोजन समीती के साथियों ने बताया कि दस दिनों तक यहाँ पर विविन तरह का कार्शक्रम चलते रहता है संस्कृतिक कार्शक्रम कभी समेला नाटक जो हमारे संस्कृती से जुड़ा हुआ है जो आज के समय में यह हमारी संस्कृती विलुप्त होती जा रही है इस समय में कस्वा में यहाँ गनेश मोहत्सब के अफसर पर दस दिनों तक लगाता है विविन ने विधाओं का यहाँ पर कला का प्रदर्शन होता है और सभी लोग पस्तित राते है